आप सबों का trlss classes में स्वागत है और इस वीडियो लेक्चर में हम लोग चेन रूल ऑफ डिफरेंशिएशंस को थोड़ा अच्छे से समझेंगे और डिफरेंशिएशंस के कॉन्सेप्ट को समझेंगे। जैसे मान लो एक इक्वेशन दिया हुआ है x y plus y square equal to ten x plus y. अब इसमें हम लोग को d y by d x निकालना है। इसमें कहीं ऐसा डिफ्रेंशिएट डायरेक्टली नहीं बोला गया करिए। इसमें इक्वेशन दे दिया है x y plus y square बराबर टेन एक्स प्लस वाई और ये इसके मदद से हम लोग को d y by d x निकालना है। तो जब भी इक्वेशंस रहे तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग दोनों साइड ही डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो अब जैसे क्या होगा कि जैसे दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे तो जैसे सबसे पहले d by d x d by d x दोनों साइड लिख दिए। अब ये पहले तो u plus we वाले फॉर्मेट में चेन रूल के अनुसार पहले u है ये v है, तो ये सेपरेट हो गया u plus we वाले से, ये भी u और v में सेपरेट हो गया। उसके बाद जब हम इसको यहाँ से देखते हैं तो ये अब प्रोडक्ट रूल लगेगा u into we का इसमें, तो u का differentiation मतलब फर्स्ट का differentiation second as it is, फिर सेकेंड वाला वैसे रहेगा और y का differentiation क्या होगा d y by d x. अब यहाँ पर समझना है कि वाई स्क्वायर है और x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है ना। तो ये वाई स्क्वायर पहले x to the power n के फॉर्मेट में, मतलब ये डी वाई स्क्वायर बटे डी वाई आएगा यहाँ पर, ये ध्यान रखना वाई स्क्वायर का ये डी डी वाई स्क्वायर बटे डी वाई और फिर ये डी वाई ऊपर जाएगा और डी एक्स रहेगा, ठीक है ना। अगर केवल यहाँ एक्स स्क्वायर होता तो सिंपली टू एक्स हो जाता, लेकिन चूँकि वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर है और एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, तो चेन रूल के अनुसार वाई स्क्वायर ऊपर रहेगा, डी वाई नीचे आएगा, फिर d y by d x होगा। और हम लोग ये डायरेक्ट फार्मूला है सेक स्क्वायर एक्स फार्मूला होता है और ये d y by d x d y by d x as it is रहेगा। तो हम लोग देख सकते हैं इसका differentiation one into y y हो गया, ये x d y by d x रह गया और ये वाई स्क्वायर इसका फिर टू वाई हो गया और ये d y by d x as it is रह गया, ये सेक स्क्वायर एक्स। अब यहाँ से क्या करेंगे हम लोग, d y by d x वाले को एक साइड लाना, जैसे ये दो तो पहले से ही, ये तीसरा इधर ले आए और फिर कॉमन ले लिए d y by d x के, यहाँ पर एक्स है, फिर टू वाई है, जब इधर जाएगा तो ये माइनस वन आ जाएगा और ये वाई वाला हमारा इधर आ गया। तो इस तरीके से हम लोग कॉमन लेके d y by d x के कोफिशिएंट्स को अलग लिख दिए, without d y by d x वाले को एक तरफ लिख दिए। अब हम लोग को पता है कि ए इंटू एक्स बराबर बी है, तो एक्स बराबर क्या होता है, बी बाय ए होता है। जो एक्स के बगल में जो मल्टीप्लाई वो नीचे आ जाता है, तो उसी तरीके से ये पूरा मल्टीप्लाई वाला पार्ट जो है वो नीचे आ गया। तो मतलब d y by d x हमारा sec square x minus y divide by x plus two y minus one हो गया। तो जब भी दो वेरिएबल्स में हो और d y by d x निकालना हो, एक इक्वेशन दिया हुआ हो, तो इस तरीके से हम लोग निकालते हैं। दूसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि d y by d x फिर इसमें निकालना है और ये एक इक्वेशन दिया हुआ है, तो फिर क्या करेंगे हम लोग, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे। वाई क्यू का differentiation, वाई क्यू जो है स्टैंडर्ड फॉर्मेट किसमें, x to the power n में है, formula n x to the power n minus one लगना। फिर यहाँ पर देखना है, अगर ये एक्स होता तो सीधा थ्री एक्स एक्स की जगह में कुछ भी दूसरा है तो फिर वो नीचे आएगा, मतलब ये वाई आएगा और वाई जो है उसका d y by d x ही होगा। तो ये ध्यान रखना है कि वाई क्यू में जो differentiation होगा उसका इस तरीके से चेन रूल से करेंगे। डिफरेंस वाई क्यू, फिर नीचे वाई आ गया, फिर d y by d x हो गया, वाई स्क्वायर में भी वाई नीचे आया, फिर d y by d x हो गया, और फिर ये एक्स, एक्स क्यू का बाई डी एक्स हो गया। तो बहुत सारे डिफ्रेंशिएट किए। ये x to the power n वाले फॉर्मूले में थ्री वाई स्क्वायर हो गया ये पूरा, ये d y by d x as it is रह गया, ये two y d y by d x और ये टू वाई हो गया, ये d y by d x हो गया और ये थ्री एक्स स्क्वायर हो गया। फिर d y by d x को कॉमन लेना है और एक साथ d y by d x वाले कोफिशिएंट को रखना है, without d y by d x वाला ये है तो एज it is रहने दिए, तो फिर ये नीचे आ गया, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो ये ध्यान रखना है कि एक्स और वाई में वेरिएबल्स में दिए हो और डी वाई इक्वेशंस दिया हो और d y by d x निकालना हो, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करके उसके बाद इस तरीके से d y by d x वाले को कॉमन करेंगे, without d y by d x वाले को अलग रखेंगे और फिर d y by d x को फाइंड आउट करेंगे। दो क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस के लिए दिया जाता है, d y by d x निकालना है। पहला इक्वेशन ये है y square plus x square equal to x और दूसरा x cube plus x y equal to y square. तो ये दोनों पहले आप खुद से ट्राई करना और उसके बाद जो इसका सॉल्यूशंस भी थोड़ा समझा रहे हैं, हिंट दे रहे हैं, तो बाद में उसको आप देखना। जैसे ये पहला है, तो पहला अगर हम लोग देखें तो ये y square equal to x square equal to x first equation है, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे इस तरीके से चेन रूल से, तो ये टू वाई हो गया d y by d x और ये टू एक्स सिंपली हो गया equal to one. Without d y by d x वाले को एक साइड कर लिए तो d y by d x हमारा one minus two x by two y हो गया, ये आंसर हो गया। सेकेंड क्वेश्चन देख सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन में दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे, एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये हमारा you into we rule में इस तरीके से कुछ हो जाएगा और ये वाई स्क्वायर का हो जाएगा two y by d y by d x और फिर d y by d x वाले को एक साइड ये थ्री एक्स स्क्वायर और वाई जो है without d y by d x as it is इधर रह गया, ये दूसरे साइड चला गया, इस तरीके से ये इसका आंसर होगा। तो हम लोग सीखेंगे जब एक्स और वाई में कोई इक्वेशंस दिया हुआ हो और डी वाई डी एक्स निकालना हो तो उसमें हम लोग दोनों साइड से डिफ्रेंशिएट करते हैं और फिर डी वाई डी एक्स वाले को कॉमन लेते हैं, without d y d x को अलग रखते हैं और फिर डिवाइड करके डी वाई डी एक्स को फाइंड आउट करते हैं। तो और वीडियो लेक्चर्स आप लोग के लिए अपलोड करेंगे जिससे आप लोग को differentiation, chain rule of differentiation समझने में काफ़ी हेल्प होगा। Thank you.